Hello guys, good morning, welcome to Farata classes. कैसे हैं आप सब लोग? तो गाइस आज हम बात करेंगे 10 और 11 march 2021 के current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो आपके आने वाली एग्जाम के लिए और आपके नॉलेज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गाइस वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, जिससे कि आपको इस वीडियो से फ़ायदा मिल सके। ओके, तो चलते हैं current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है रेटिंग फर्म क्रिसिल ने वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत तक पहुंचने की उम्मीद जताई है? किसके द्वारा? क्रिसिल के द्वारा। तो गाइस ये जताई गई है 11%। तो ऑप्शन बी अपना राइट आंसर आएगा। गाइस रेटिंग फर्म क्रिसिल के अनुसार भारत में कोविड नाइन्टीन संक्रमण फैलने की रफ्तार पर काफ़ी हद तक काबू पा लिया है और साथ ही वैक्सीनेशन अभियान ने भी रफ्तार पकड़ने के साथ निवेश केंद्रित सरकारी खर्च बढ़ने से वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी विकास दर 11% तक पहुंचने की उम्मीद है। बात हो रही है क्रिसिल के बारे में। स्थापना हुई थी 1987 के अंदर। हेडक्वार्टर की बात करेंगे मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। एमडी और सीईओ कौन है अभी? आयुष सुयस। आशु सुयस क्या है? एमडी और सीईओ है आशु सुयस। किसके? क्रिसिल के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है ओईसीडी के अंतिम आर्थिक दृष्टिकोण ने वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत तक पहुंचने का अनुमान लगाया? तो गाइस ये लगाया गया है 12.6%। तो ऑप्शन सी अपना क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन ने अंतिम आर्थिक दृष्टिकोण ने वित्त वर्ष दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत की जो जीडीपी है उसमें विकास दर 12.6% तक पहुंचने का अनुमान जताया गया है, जो दुनिया में सबसे तेज होगा। और इसके बाद जो विकास दर में जो गति आएगी वो आएगी चीन की 7.8% वृद्धि का अनुमान है। बात करेंगे गाइस आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के बारे में, ओईसीडी के बारे में, जिसकी स्थापना हुई थी 30 सितंबर 1961 को। मुख्यालय की बात करेंगे पेरिस फ्रांस के अंदर है। महासचिव भी वर्तमान में कौन है? जोस एंजले गुरिया, यह है महासचिव। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत और किस देश के बीच मैत्री सेतु का उद्घाटन किया है? जो मैत्री सेतु का उद्घाटन किया गया है ये भारत और बांग्लादेश के बीच किया गया है गाइज, हमारे प्रधानमंत्री के द्वारा। तो ऑप्शन ए अपना राइट आंसर हो जाएगा।
गाइस ये मैत्री पुल त्रिपुरा और बांग्लादेश के चटगांव बंदरगाह तक पहुंचने के साथ त्रिपुरा को गेटवे ऑफ नॉर्थ ईस्ट भी बनाएगा, जो कि सबरू सबरूम से सिर्फ 80 किलोमीटर दूर है। गाइस यह पुल फेनी नदी पर बनाया गया है जो त्रिपुरा और बांग्लादेश में भारतीय सीमा के बीच स्थित है और यह 1.9 किलोमीटर लंबा पुल भारत में सबरूम को बांग्लादेश के रामगढ़ से जोड़ेगा। बात हो रही है बांग्लादेश के बारे में। राजधानी जिसकी ढाका है, राष्ट्रपति अब्दुल हामिद है, प्रधानमंत्री की बात करेंगे शेख हसीना है, मुद्रा बांग्लादेशी टका और यह है बांग्लादेश का मैप। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने सार्वजनिक स्थानों पर बुर्का और नकाब सहित फुल फेस कवरिंग पर प्रतिबंध लगाने वाले प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया है? किसने किया है? स्विट्जरलैंड के अंदर। तो ऑप्शन सी, ऑप्शन डी अपना क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा। गाइस सार्वजनिक जनमत संग्रह में स्विट्जरलैंड के लगभग इक्यावन दशमलव दो एक प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान किया है। इस मतदान का मतलब है कि सड़कों, सार्वजनिक परिवहन, सार्वजनिक कार्यालयों जैसे रेस्तरां, दुकानों और ग्रामीण इलाकों में स्विट्जरलैंड में सभी सार्वजनिक रूप से सुलभ स्थानों में फुल कवरिंग पर प्रतिबंध लगाया जाएगा और पूरे चेहरे को ढकने की अनुमति पूजा स्थलों और अन्य पवित्र स्थलों में दी जाएगी। ओके, बात हो रही है स्विट्जरलैंड के बारे में। राजधानी की बात करेंगे तो बर्न है, राष्ट्रपति गाय पार्मेलिन है और जो करेंसी चलती है स्विट्जरलैंड के अंदर वो चलती है स्विस फ्रैंक और यह है मैप स्विट्जरलैंड का, जिससे कि आपको अच्छे से याद रहेगा। ओके गाइस, और गाइस अगर आप हमारे इस चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको आगे आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। अगर गाइस आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए और आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं। अगर गाइज आपको इस वीडियो की पीडीएफ फाइल चाहिए तो टेलीग्राम पे एक चैनल है हमारा, उसको ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको सभी प्रकार की पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। ठीक है, और डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रखा है उस चैनल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश सरकार ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए देशभक्ति पर आधारित उनहत्तर हजार करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। गाइस किसने किया है? दिल्ली ने। तो ऑप्शन बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। गाइस ये बजट है वो दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं मनीष सिसोदिया, उनके द्वारा प्रस्तुत किया गया था। उन्होंने घोषणा की कि दिल्ली सरकार ने भारत के पिचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को मनाने का निर्णय लिया है। दिल्ली सरकार 12 मार्च 2021 से कार्यक्रम आयोजित करेगी, जो कब तक आयोजित करेगी? कौन? दिल्ली सरकार 12 मार्च 2021 से। गाइस बात कर लेते हैं दिल्ली के बारे में। केंद्र शासित प्रदेश बनी कब बनी? 1 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को। मुख्यमंत्री है अरविंद केजरीवाल, उपराज्यपाल अनिल बैजल है। विधानसभा सीट 70 है, राज्यसभा सीट 3 और लोकसभा सीट 7 है दिल्ली की। और मैप के अंदर आपको दिखाई दे रहा है दिल्ली ये। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है तीरथ सिंह रावत ने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है? जो तीरथ सिंह रावत हैं गाइज, उन्होंने उत्तराखंड के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है। तो ऑप्शन ए अपना क्या होगा? राइट आंसर हो जाएगा गाइस। और जो तीरथ सिंह रावत है ये पौड़ी गढ़वाल से भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, जिन्होंने उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है। और गाइस इन्होंने जो स्थान लिया है वो लिया है त्रिवेंद्र सिंह रावत का, जिन्होंने हाल ही में मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया है। तो अभी उत्तराखंड उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं वो कौन है? तीरथ सिंह रावत। बात हो रही है उत्तराखंड के बारे में, तो उत्तराखंड में के बारे में देखते हैं कुछ फैक्ट। मैप के अंदर जो उत्तराखंड राज्य है वो यहाँ पे स्थित है, जो रेड कलर में आपको दिखाई दे रहा है। स्थापना की बात करेंगे 9 नवंबर 2000 को इसकी स्थापना हुई थी। राजधानी देहरादून है। मुख्यमंत्री कौन है? तीरथ सिंह रावत। राज्यपाल बेबी रानी मौर्य। विधानसभा सीट इकहत्तर, राज्यसभा सीट 3 और लोकसभा सीट 5 है उत्तराखंड की। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में भारत के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन किया गया है? कौन से राज्य में किया गया है गाइस? वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन किया गया है उत्तराखंड के अंदर। तो ऑप्शन सी अपना राइट आंसर हो जाएगा। देश के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन कालिका उत्तराखंड के रानीखेत में किया गया है। गाइस उत्तराखंड वन विभाग के रिसर्च विंग द्वारा वनों के उपचार, गुणों और समग्र स्वास्थ्य एवं कल्याण पर इसके रिवाइटलाइज प्रभाव पर शोध के बाद वन चिकित्सा केंद्र विकसित किया गया है। और जो ये लगभग है वो तेरह एकड़ तेरह एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। और आप लोगों को पता है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री अभी वर्तमान में किसको है बनाया गया है? यह बनाया गया तीरथ सिंह रावत को, जिन्होंने स्थान लिया है त्रिवेंद्र सिंह रावत का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस बैंक ने स्मार्टअप उन्नति कार्यक्रम लॉन्च किया गया है? स्मार्टअप उन्नति कार्यक्रम किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? यह किया गया एचडीएफसी बैंक के द्वारा गाइस। तो ऑप्शन बी अपना क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर एचडीएफसी बैंक ने बैंक में महिला अधिकारियों द्वारा महिला उद्यमियों को सलाह देने के लिए स्मार्टअप उन्नति नामक एक कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की है। इसके तहत अगले एक वर्ष में एचडीएफसी बैंक की वरिष्ठ महिला अधिकारी महिला उद्यमियों को अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में सलाह प्रदान करेगी। बात करेंगे एचडीएफसी बैंक के बारे में। स्थापना हुई थी अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। मुख्यालय की बात करेंगे मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। एमडी और सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। ये एमडी और सीईओ है एचडीएफसी बैंक के। टैगलाइन की बात करेंगे वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड, ये क्या है? टैगलाइन है एचडीएफसी बैंक की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है हाल ही में किसने एपीआरएसीए मीन्स की Asia Pacific rural and agriculture credit association के अध्यक्ष रूप में पदभार ग्रहण किया है? किसने किया गाइस? जी आर चिंताला ने। तो ऑप्शन ए अपना क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। नाबार्ड के अध्यक्ष है जी आर चिंताला, उन्होंने एपीआरएसीए के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया गाइस, जो नाबार्ड के अध्यक्ष हैं। उन्होंने डीपी के गुणशेखरा में, उन्होंने जो डीपी के गुणशेखरा है उनसे पदभार ग्रहण किया है, जो बैंक में ऑफ सिलोन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी हैं, जो बैंक ऑफ सिलोन के मुख्य कार्यकारी अधिकारी भी हैं। ओके, बात करेंगे guys Asia Pacific rural and agriculture credit association के बारे में, एपीआरएसीए के बारे में। स्थापना हुई थी 1977 को। सदस्य देश की बात करेंगे तो 21 हैं। अध्यक्ष G R Chintala. Okay, next question देखिए, नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसने BBC Indian sports women of the year पुरस्कार जीता है? किसके द्वारा? कोनेरू हम्पी के द्वारा जीता गया है। तो ऑप्शन सी अपना क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा।
गाइस, विश्व rapid chess championship Koneru Humpy ने बीबीसी की Indian sports women of the year पुरस्कार जीता है। वर्चुअली आयोजित इस पुरस्कार समारोह की मेजबानी बीबीसी के महानिदेशक टिम डेविड ने की है गाइस। और प्रसिद्ध एथलीट अंजू बोर्बी अंजू बॉबी जॉर्ज को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार और 19 वर्षीय भारतीय जो शटलर मनु भाकर को emerging player of the year पुरस्कार प्रदान किया गया है। ओके गाइस, बात करेंगे बीबीसी के बारे में, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन के बारे में। स्थापना हुई थी 18 अक्टूबर 1922 को। मुख्यालय की बात करेंगे तो लंदन, यूनाइटेड किंगडम के अंदर। महानिदेशक टिम डेवी। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है फरवरी के लिए ICC player of the month award से किसे सम्मानित किया गया है? यह किया गया है रविचंद्रन अश्विन को। तो ऑप्शन बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। गाइस, अश्विन ने इंग्लैंड के कप्तान जो रूट और वेस्टइंडीज के माइकल मेयर को हराकर यह पुरस्कार जीता है। उन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ 3-1 से भारत की श्रृंखला जीत में बैट और बॉल के साथ महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और वह श्रृंखला में सबसे अधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज थे और उन्होंने चेन्नई में दूसरे टेस्ट में शतक भी बनाया था। इसलिए फरवरी के लिए ICC player of the month award Ravichandran Ashwin को दिया गया। बात करेंगे गाइस अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के बारे में, आईसीसी के बारे में, जिसकी स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। मुख्यालय की बात करेंगे तो दुबई यूएई के अंदर है और अभी वर्तमान में अध्यक्ष ग्रेग बार्केल है। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है हाल ही में किसने BWF Swiss Open Super 300 के विमेंस सिंगल में सिल्वर मेडल जीता है? किसने जीता है सिल्वर मेडल? ये गाइज पीवी सिंधु के द्वारा जीता गया है। तो ऑप्शन डी अपना क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। गाइज भारत की स्टार शटलर पीवी सिंधु ने स्विट्जरलैंड के बासेल में आयोजित BWF Swiss Open Super thirty super 300 के विमेंस सिंगल फाइनल्स में सिल्वर पदक जीता है और विश्व के 7 नंबर खिलाड़ी सिंधु को एक कड़े मुकाबले में वर्ल्ड की 3 नंबर खिलाड़ी और ओलंपिक चैंपियन कैरोलिना मारिन से हार का सामना करना पड़ा। उसके बाद उन्होंने सिंगल में सिल्वर मेडल हासिल किया है। ओके, तो गाइज ये थे current affairs से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप कि आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। तो गाइज मिलते हैं current affairs के नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you, good bye and take care.